Welcome to Shreejifood, मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे eggless peanut butter cookies. ये बहुत ही टेस्टी होते हैं और बनाने में बहुत ही कम समय लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमें Brown Sugar लेनी है। Brown Sugar आपको किसी भी सुपरमार्केट में या फिर किराना स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। नहीं मिलती तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से आप उसे खरीद सकते हैं। अब एक मिक्सर जार ले लेना है और उसमें साढ़े तीन चम्मच हम Brown Sugar डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो चार चम्मच शुगर भी ले सकते हैं। अब इसे पीसकर इस तरह का पाउडर मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। इसके साथ हम दो बड़े चम्मच बटर डालेंगे। सॉल्टेड बटर लेना है और रूम टेम्परेचर का लिया है मैंने। इसी के साथ हम peanut butter डालेंगे। तो जो क्रंची peanut butter आता है वो मैंने लिया है। यहाँ पे मैंने Disano का peanut butter इस्तेमाल किया है, जिसमें कोलेस्ट्रॉल और ट्रांसफैट जीरो होता है और इसी के साथ फाइबर और प्रोटीन काफ़ी मात्रा में होता है। ये काफ़ी हेल्दी है, तो इसे हम चार बड़े चम्मच इसमें डालेंगे। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इसी के साथ आधा चम्मच हम वनीला एसेंस डालेंगे और इसे हैंड विस्क की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये इस तरह से क्रीमी हो जाए तब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो मैदा छानने के लिए जो छन्नी इस्तेमाल करते हैं वो मैंने ली है। इसमें थ्री फोर्थ कप हम गेहूं का आटा डालेंगे, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टीस्पून खाने का सोडा डालेंगे। अब इन तीनों चीज़ों को हम छान कर तैयार कर लेंगे। आप चाहो तो गेहूं के आटे के बदले मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन गेहूं का आटा ज़्यादा हेल्दी रहता है। स्पैचुला की मदद से इसे मिक्स कर ले। इसमें पानी, दूध कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। जो हमने बटर इस्तेमाल किया है उसी से ये अच्छी तरह से बाइंड हो जाता है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो एक आध दो चम्मच आटा या मैदा डाल सकते हैं। मैंने अभी आटा इसमें नहीं डालना। ओवन को अब हम प्रीहीट करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमें ओवन को 180 डिग्री पर बोथ साइड 10 मिनट के लिए प्रीहीट करना है। तो इस तरह से उसे सेट करके प्रीहीट करने के लिए रखें। मैंने अगारो का ओटीजी यूज़ किया है अभी और उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आटे को एक बार मसल के उसमें से छोटे-छोटे गोले बना के तैयार करने हैं। साइज आपको जो भी रखनी हो रख सकते हो। अभी मैंने मीडियम साइज के कुकीज़ बनाकर तैयार किए हैं। अब देख सकते हैं इस तरह से कुकीज़ जब बन जाए उसके बाद हम इसे बेकिंग ट्रे में ले लेंगे। ओवन भी प्रीहीट हो गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन रैक आपको दिखाई दे रहे हैं। तो हम इसे सेंटर में इसे रखेंगे। ओवन को अब हम बंद कर देंगे और इसे 180 डिग्री पर ही हमें बेक करना है। तो 12 से 13 मिनट तक हम इसे बेक करेंगे। हर ओवन का टेम्परेचर अलग-अलग होता है, तो 10 मिनट के बाद कुकीज़ को चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। आप देख सकते हैं कुकीज़ फूलने लगे हैं।
तो 12 मिनट के बाद ओवन बंद हो गया है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कुकीज़ बनकर तैयार हुए हैं। अभी हम इसे कूलिंग रैक पर निकाल लेंगे। ये जब गर्म होते हैं तब एकदम सॉफ्ट होते हैं, तो इसे छूना नहीं है। इस तरह से इसे कूलिंग रैक पर निकाल ले और इसी तरह से आधा घंटा ठंडा होने दे। जब ये कुकीज़ ठंडे हो जाएँगे तब ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट इस तरह से बनते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब ये कुकीज़ बनकर तैयार है। जब ये ठंडे हो जाए तब आप इसे डिब्बे में भरकर 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हो। अभी जो मेजरमेंट लिया उससे इस साइज के 10 कुकीज़ बनकर तैयार हुए हैं। तो इस तरह से कुकीज़ बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।